हेलो साथियों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल SSC VIDYALAYA में। साथियों, अभी हम लोग करने जा रहे हैं PLINTH To PARAMOUNT book by NEETU SINGH का synonyms वाला पार्ट। साथियों, ये आपका पार्ट नंबर टू। पार्ट नंबर वन में हमने क्वेश्चन नंबर वन से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स तक के सारे synonyms को बहुत ही बेहतरीन तरीके से मैंने आपको बताया था। आज क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन से शुरुआत करेंगे। साथ ही साथ इस सेशन में मैं आपको बहुत सारे ऐसे तरीके भी बताऊंगा जिसका उपयोग करके आप किसी भी वोकेबलरी के सवालों को कर सकते हो। साथियों, शुरुआत करते हैं आज का सेशन। सबसे पहला सवाल क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, वैसिलेट। बात करते हैं वैसिलेट का मतलब क्या होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, बहुत ही अच्छा वर्ड है वैसिलेट। साथियों, वैसिलेट का मतलब होता है लहर, है ना, लहराना। अगर आप में से कोई भी अगर समुद्र के किनारे गए हैं तो वहां पर समुद्र के, समुद्र की जो लहरें होती है वो क्या करती है, वो लहराती है, ठीक है, इस तरीके से लहराती है। तो इसी के लिए हम यूज करते हैं वर्ड वैसिलेट। आप अगर नोट करना चाहें तो नोट कर सकते हैं। इसका अर्थ क्या होता है साथियों, वैसिलेट का अर्थ होता है लहराना, ठीक है, इसका अर्थ होता है लहराना। चलिए बारी बारी से ऑप्शंस को भी देखते हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है साथियों वेवर। अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो ऑप्शन है वेवर, ये वेव से बना हुआ है, ठीक है, ये किससे बना हुआ है, वेव से बना हुआ है। और साथियों वेव मतलब होता ही है तरंग, ठीक है, वेव मतलब क्या होता है, तरंग, इस तरीके से। तो वेव से बना हुआ वेवर, तो ये synonyms आपसे पूछा गया था, तो क्वेश्चन नंबर ए यहां पर सही लग रहा है, ठीक है, क्योंकि वैसिलेट मतलब ही लहराना और वेवर मतलब भी होता है लहराना, ठीक है। अगला ऑप्शन नंबर बी पढ़ते हैं। ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ नेवर। नेवर मतलब आ, कभी नहीं, है ना, नेवर नकारात्मक वर्ड है, ये निगेटिव वर्ड है, ये नहीं होगा आपका। अगला क्वीवर, ये भी नहीं होगा और क्वियर भी नहीं होगा, ठीक है। साथियों क्वीवर का मतलब होता है, जिनको नहीं पता है, क्वीवर का मतलब होता है तर्कस, ठीक है। पहले के समय में जब ये बंदूक ये सब नहीं होता था तो उस वक्त तीर और धनुष होता था, ठीक है। तो एक ऐसा इस तरीके का होता था तर्कस जिसमें बहुत सारे एरो रखे जाते थे ना, बहुत सारे एरो रखे जाते थे इस तरीके का। इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, क्यूवर बोलेंगे, ठीक है। आप लिख सकते हैं अगर जिनको नहीं पता है, तर्कस। और हाँ, आपको साथ ही साथ यह भी काम करते चलना है कि इसमें से जो भी वर्ड मैं बताऊंगा, मैं सिर्फ क्वेश्चन को नहीं कराऊंगा, साथ ही साथ ऑप्शंस में जितने भी सारे वर्ड दिए गए हैं उन सारे वर्ड का अर्थ भी बताऊंगा। तो आपको करना क्या है कि जिस भी वर्ड का अर्थ आपको नहीं पता है उन सारे वर्ड को आप नोट करते चलेंगे। आप एक नोटबुक रख सकते हैं साइड में, या फिर आप बुक में ही साइड में लिख सकते हैं, ठीक है। अगला क्वियर। क्वियर का मतलब क्या होता है, यह भी इंपॉर्टेंट वर्ड है और यह पूछा गया आपके एग्जाम में, ठीक है। ये जो वर्ड है साथियों क्वियर, इसका मतलब क्या होता है, क्वियर का मतलब होता है साथियों अजीबो गरीब, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, अजीब कह सकते हो, ठीक है, अजीबो गरीब कह सकते हो। साथ ही साथ एक और एक और बेहतरीन वर्ड आ रहा है ध्यान में, वो है आपका बिजारे। आप, आप में से बहुत सारे लोग सुना, इस वर्ड को आपने सुना भी होगा, बिजारे। बिजारे वर्ड आपके एग्जाम में बहुतों बार पूछा जा चुका है, तो इसलिए आप इसको नोट करेंगे, ठीक है। क्वियर का मतलब क्या होता है, बिजारे।
बिजारे, है ना, बिजारे का मतलब क्या होता है? अजीबो गरीब, ठीक है, क्वियर, बिजारे, ये दोनों आपस में synonyms है, ठीक है। तो ये सी भी तरकस वाला गलत था और क्वियर भी गलत है, ठीक है। वैसिलेट मतलब लहराना होता है और लहराना का सिर्फ एक ही मिल रहा था answer, waver. Clear. Question number 27 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला सवाल है question number second. Question number second देखते हैं क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में है इंपेकेबल, बहुत ही बढ़िया वर्ड है क्वेश्चन नंबर सेकंड इंपेकेबल। बात करते हैं कि इंपेकेबल का मतलब क्या होता है। क्वेश्चन नंबर 27 इंपेकेबल। साथियों इंपेकेबल का मतलब होता है कि जो एरर फ्री हो, है ना, जिसमें कोई भी एरर ना हो, इज कॉल्ड इंपेकेबल, ठीक है। आप लिख भी सकते हैं इंपेकेबल, साइड में लिखिएगा यहां पर, इंपेकेबल को कहते हैं हम लोग एररलेस, ठीक है। आप इसको क्या कह सकते हैं, एररलेस, एररलेस, जिसमें कोई भी एरर ना हो, ठीक है, एररलेस। चलिए ऑप्शंस पढ़ते हैं साथियों। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है परफेक्ट। परफेक्ट मतलब क्या हो गया? ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या है साथियों? परफेक्ट मतलब, अ, कोई एक ऐसा व्यक्ति जो कोई गलती ना करे ना, परफेक्ट हो, किसी चीज में निपुण हो, ठीक है, तो ये तो नहीं लग रहा है। अगला देखते हैं फेयर। फेयर मतलब अच्छा, सही है ना, ये भी आपका नहीं होगा। अगला देखिए फॉल्टलेस। फॉल्ट मतलब क्या होता है? फॉल्ट मतलब क्या होता है? कमी, है ना। फॉल्ट मतलब क्या होता है? कोई किसी भी चीज की कमी। जैसे आपके अंदर, अ, अ, हर एक व्यक्ति के अंदर कुछ ना कुछ कमियां होती है, तो उसी को हम लोग कहते हैं फॉल्ट, ठीक है। या फिर, अ, आप बहुत जगह कुछ ना कुछ गलतियां करते हो, ठीक है, फॉल्ट। और अगर फॉल्ट के साथ लेस लग गया तो वो उसको पॉजिटिव बना देता है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? फॉल्टलेस कहते हैं, ठीक है। तो फॉल्टलेस, एररलेस दोनों सेम ही वर्ड है, इंपेकेबल। तो इंपेकेबल का synonyms क्या हो जाएगा साथियों? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अगला देखिए ऑप्शन नंबर डी है क्रिमिनल। क्रिमिनल वर्ड आप सभी जानते हैं, बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अपराधी जो होते हैं उसी को हम लोग कहते हैं क्रिमिनल, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 28 का जो सही आंसर था साथियों ऑप्शन नंबर सी, फॉल्टलेस। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 29 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 देखते हैं क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 29 है इंपेडिमेंट, बहुत ही बेहतरीन वर्ड ये भी है। और, अ, देखिए आपके इस बुक में PLINTH To PARAMOUNT बुक में जितने भी वर्ड दिए गए ना सब सेलेक्टेड वर्ड है, तो एक भी वर्ड को आपको मिस नहीं करना है, सारे वर्ड सेलेक्टेड है और, अ, ज्यादा वर्ड दिया नहीं है, लेकिन हर एक वर्ड, अ, आपका मान सकते हैं कि, कि कोई ना कोई SSC के एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछा गया है, ठीक है। चलिए बात करते हैं इंपेडिमेंट की, इसका मतलब क्या होता है? इंपेडिमेंट का मतलब क्या होता है साथियों? इंपेडिमेंट का मतलब होता है हर्डल। हर्डल वर्ड आपने सुना होगा, या फिर अगर हिंदी में बोले तो इसी को हम बोल सकते हैं बाधा, ठीक है। इसी को आप क्या बोलेंगे? इसी को आप बोल सकते हैं बाधा, ठीक है, बाधा, हर्डल भी कह सकते हैं इसको, ठीक है। चलिए ऑप्शंस पढ़ते हैं हम लोग। ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या है? क्लियर। क्लियर मतलब साफ, ये तो इसका एंटोनिम में चला जाएगा, ये गलत है, ठीक है। अगला एलिमेंट। एलिमेंट का मतलब क्या होता है साथियों? इसका मतलब होता है डिजीज, है ना। एलिमेंट का मतलब क्या होता है?
एलिमेंट का मतलब होता है डिजीज, ठीक है, ये भी आपका गलत है। अगला इनकैपेबल, मतलब आप कैपेबल नहीं है, आप योग्य नहीं है, इनकैपेबल, ये भी गलत है, इनकैपेबल भी गलत है। अगला देखिए ऑब्स्ट्रक्शन, आपने ये वर्ड बहुतों बार सुना होगा ऑब्स्ट्रक्शन, इसका मतलब होता है साथियों बाधा, ठीक है, बीच में जो हर्डल, हर्डल मतलब ही होता है बाधा, ठीक है, हर्डल रेस भी होता है एक। तो इंपेडिमेंट का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑब्स्ट्रक्शन, यानी ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ये क्लियर होगा आपका। चलिए आगे बढ़े साथियों, अगला सवाल एडवांस। अगला सवाल क्या है आपका? क्वेश्चन नंबर थर्टी एडवांस। बात करते हैं कि एडवांस का अर्थ क्या होता है, एडवांस का मतलब क्या होता है साथियों? एडवांस का मतलब होता है, देखिए जब आप कॉम्पिटिटिव इंग्लिश की तैयारी करते हैं तो हर एक वर्ड में आपको हर एक दृष्टिकोण से सोचना होता है। एक तो एडवांस का मतलब हुआ कि आवश्यकता से अधिक है ना, बहुत ही बेहतरीन एडवांस, लेकिन आप यहां देखिएगा तो यहां इसका अलग अर्थ है। क्वेश्चन नंबर थर्टी में यहां देखिए, एडवांस का अर्थ यहां पर प्रगति करना, उसके सेंस में, ठीक है। एडवांस का अर्थ मतलब क्या हो गया? प्रगति करना है ना, प्रोग्रेस के सेंस में यहां पर। तो चलिए ऑप्शंस देखते हैं हम लोग। रिड्यूस मतलब कम करना, ये नहीं होगा, ठीक है। हॉल्ट का मतलब क्या होता है? Option number second halt. Halt का मतलब क्या होता है साथियों? आपने कभी ना कभी ट्रेन से यात्रा जरूर की होगी, तो आपने देखा होगा कि जब ट्रेन एक स्टेशन से गुजरती है, एक स्टेशन से खुलती है और दूसरे स्टेशन में पहुंचती है, ठीक है, तो बीच में बहुत बार हॉल्ट आता है, ठीक है, छोटा छोटा स्टेशन को हम लोग कहते हैं हॉल्ट, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि जब भी ट्रेन वहां से गुजरती है तो स्लो हो जाती है, या तो एक मिनट के लिए दो मिनट के लिए वहां पर रुकती है, ठीक है। तो ये जो हॉल्ट है इसका मतलब होता है साथियों स्टॉप या फिर पड़ाव, है ना, आप इसको नोट कर सकते हैं पड़ाव, हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? पड़ाव, या फिर आप स्टॉप, स्टॉप भी इसको कह सकते हो। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्या है आपका ऑप्शन। ये ऑप्शन बी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी देखते हैं क्या है। ऑप्शन नंबर सी है साथियों प्रोग्रेस। प्रोग्रेस मतलब क्या? प्रगति। अभी मैंने क्या बताया, एडवांस मतलब आवश्यकता से अधिक, प्रगति के सेंस में, है ना। तो ये इस प्रोग्रेस जो है ये लगभग सही लग रहा है, ठीक है। चलिए और भी ऑप्शंस देख लेते हैं। एक्सटेंड, एक्सटेंड मतलब क्या होता है? एक्सटेंड मतलब होता है किसी भी चीज को बढ़ा देना, एक्सटेंड। अब देखिए समझिएगा, प्रोग्रेस मतलब भी होता है बढ़ना और एक्सटेंड का मतलब भी होता है बढ़ना। एक्सटेंड कहां यूज किया जाता है? जैसे कि आप, आपका रिजल्ट, खासकर देखिए SSC का रिजल्ट क्या होता है, अगर मानिए कि SSC ने कहा कि 30 तारीख को रिजल्ट आएगा, ठीक है, 30 तारीख को रिजल्ट नहीं आ पाता है, वो क्या करता है, डेट को एक्सटेंड कर देता है ना, बढ़ा देता है एक्सटेंड, तो वहां यूज होता है, तो ये भी नहीं होगा, ठीक है। प्रोग्रेस यहां पर सही आंसर था, ऑप्शन नंबर सी प्रोग्रेस साथियों यहां पर सही आंसर था, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर क्या हो जाएगा? प्रोग्रेस। चलिए आगे देखते हैं, अगला, अगला सवाल देखते हैं हम लोग। अगला प्रोग्नोसिस, अगला वर्ड क्या है आपका? अगला वर्ड है प्रोग्नोसिस। बात करते हैं कि प्रोग्नोसिस का मतलब क्या होता है साथियों।
इसी सेशन में आया था एक वर्ड, इससे पहले वाले सेशन में एंटीसिपेट एक वर्ड आया था, आपको याद होगा, अगर नहीं याद है तो मैं आपको रिकॉल करा रहा हूं। एंटीसिपेट एक वर्ड आया था साथियों। एंटीसिपेट का अर्थ क्या होता था? पूर्वानुमान करना, है ना, मतलब किसी भी चीज का पहले से अनुमान करना इज कॉल्ड एंटीसिपेट, ठीक है। तो प्रोग्नोसिस का मतलब भी वही होता है, पूर्वानुमान करना। तो देखिए अगर प्रोग्नोसिस दिया है और ऑप्शन में अगर एंटीसिपेट दिया है तो वो भी उसका आंसर हो सकता है। क्लियर? तो वर्ड से वर्ड याद करना, मैंने कल बताया भी था आपको कि कैसे वर्ड से वर्ड को याद रखा जा सकता है। क्लियर? तो प्रोग्नोसिस आप क्या याद रखेंगे? प्रोग्नोसिस से एंटीसिपेट, या फिर अगर हिंदी में लिखें तो पूर्वानुमान, ठीक है। क्या लिखेंगे आप? पूर्वानुमान, पूर्वानुमान, ठीक है, क्लियर ये। चलिए ऑप्शन देखें हम लोग। डायग्नोसिस, डायग्नोसिस का मतलब ये आपने कभी ना कभी जांच कराया होगा, ठीक है। तो डायग्नोसिस पैथोलॉजी में लिखा होता है डायग्नोसिस, तो ये गलत है, ये ऑप्शन यहां पर गलत होगा, ठीक है। अगला फोरकास्ट, अब फिर से देखिए, फोर मतलब पहले, कास्ट मतलब किसी भी चीज का मतलब आ, किसी किसी चीज के बारे में सोचना है ना, कास्ट, फोरकास्ट। तो ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही लग रहा है। आ, आ, आगे जितने भी ऑप्शन है उसको भी देख लेते हैं हम लोग। ऑप्शन नंबर सी में साथियों कह रहा है प्रीफेस। प्रीफेस मतलब क्या होता है? प्रीफेस का मतलब होता है भूमिका, है ना। जैसे कि आपके पास बुक, बहुत सारे बुक होगा, किसी भी बुक को आप उलटिए तो जैसे ही आप बुक का पहला पेज उलटते हैं तो वहां पर ऊपर में लिखा होता है प्रीफेस, है ना, लिखा होता है प्रीफेस। प्रस्तावना भी उसको कहते हैं आप, या फिर भूमिका भी कहते हैं, तो ये भी गलत है आपका, और ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको ध्यान रखिएगा प्रीफेस को। अगला आइडेंटिटी मतलब पहचान, सभी को पता होगा ये। तो ऑप्शन नंबर ए गलत था, सी गलत था, डी गलत था, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी जो है साथियों वही इसका सही आंसर है। क्लियर? आप यहां पर आ, सभी के पास बुक होगा, यहां पर आप एक वर्ड और लिखेंगे एंटीसिपेट, चूंकि पहले आ चुका है तो एक साथ दो वर्ड याद होगा। आप यहां पर नोट करेंगे एंटीसिपेट, एंटीसिपेट, ठीक है। आप अपने बुक के साइड में लिख लेंगे यहां पर, जहां पर प्रोग्नोसिस वर्ड लिखा हुआ है उसके साइड में आप नोट करेंगे एंटीसिपेट, ठीक है। ये क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है वर्ड नंबर 32 पोच। बढ़िया वर्ड है, देखते हैं इसका अर्थ क्या होता है साथियों। पोच जो वर्ड है इसका अर्थ क्या होता है? क्वेश्चन नंबर 32, पोच का अर्थ होता है शिकार करना, ठीक है। पोच का अर्थ क्या होता है? शिकार करना। आप नोट करेंगे इसका अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है शिकार करना, ठीक है। एकदम आराम आराम से करना है और आ, किसी भी वर्ड को छोड़ना नहीं है, ठीक है। ऑप्शन में हो या फिर जो भी वर्ड लगेंगे मैं आ, सारे वर्ड को कराता जाऊंगा, किसी भी ऑप्शन को नहीं छोड़ना है, ठीक है। और कोई भी जल्दीबाजी नहीं है, मैं आराम आराम से करा रहा हूं, कम कम वर्ड लेकर करा रहा हूं हर एक सेशन में, लेकिन बढ़िया से करा रहा हूं, ठीक है। इस तरीके से करा रहा हूं कि आपको इतना करने के बाद ज्यादा एफर्ट लगाना नहीं पड़ेगा वो कैम्प में, ठीक है। अगला ऑप्शन नंबर ए देखिए कैच। कैच मतलब होता है पकड़ना। कैच मतलब क्या होता है? कैच मतलब होता है पकड़ना, ये गलत है आपका। ऑप्शन नंबर ए, ए जो है साथियों ये गलत है, कैच यहां पर नहीं होगा।
अगला, अगला वर्ड है साथियों हंट। हंट मतलब होता है शिकार करना। हंट मतलब क्या होता है? शिकार करना। तो साथियों पोच मतलब भी तो था शिकार करना, तो ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही लग रहा है, ठीक है। अगला ऑप्शन नंबर सी प्रीच, ये भी नहीं होगा और प्लंडर भी नहीं होगा। आपका ये जो हंट था ये यूज करते हैं कहां? जैसे कि कोई भी शेर शिकार करता है, ठीक है, तो वहां पर हंट यूज करते हैं, ठीक है। ये क्लियर, क्वेश्चन नंबर 32 का हंट जो है वो सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। अगला वर्ड है रिपार्टी। अगला वर्ड क्या है? अगला वर्ड है साथियों रिपार्टी। ये भी बढ़िया वर्ड है, पूछा, पूछा गया वर्ड है रिपार्टी। क्वेश्चन नंबर 33 रिपार्टी। इसका अर्थ क्या होता है साथियों? रिपार्टी का मर-, मतलब होता है, अ, कि बुद्धिमानी भरा जवाब, है ना। तुरंत जैसे आप, अ, आपसे किसी ने कुछ सवाल पूछा और आपने तुरंत उसका जवाब दिया, बुद्धिमानी भरा जवाब, ठीक है, उसी को हम लोग कहते हैं रिपार्टी, ठीक है। ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन है रिफ्यूज, मतलब मना करना, ये नहीं होगा। सेलिब्रेट करना, अ, उत्सव मनाना, ये भी नहीं होगा। क्वेश्चन, अ, मतलब सवाल, ये भी नहीं होगा। Quick witty reply, option number C में आप देखें क्विक विटी रिप्लाई, यही आपका सही आंसर है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। ये क्लियर साथियों। अब यहां पर एक और वर्ड आप, आपको नोट करना है बुक के साइड में, रिपार्टी जहां लिखा हुआ साइड में आप एक और वर्ड नोट करेंगे, रिजॉइंडर। पूछा गया सवाल है, मींस में पूछा गया सवाल है, रिजॉइंडर, ठीक है, रिजॉइंडर इंपॉर्टेंट वर्ड है रिजॉइंडर, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? तुरंत और बुद्धिमानी भरा जवाब, रिजॉइंडर, रिपार्टी, रिजॉइंडर, दोनों सेम वर्ड है और दोनों इंपॉर्टेंट वर्ड है। ये क्लियर हो गया होगा। चलिए इसको इरेज करते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड क्या है साथियों? अगला वर्ड आपका एग्जॉट। अगला वर्ड क्या है? अगला एग्जॉट। एग्जॉट का मतलब क्या होता है? क्वेश्चन नंबर 34, एग्जॉट का मतलब होता है किसी को समझाना। एग्जॉट का मतलब क्या होता है? एग्जॉट का मतलब होता है साथियों किसी को समझाना, ठीक है, रिक्वेस्ट करना, इस सेंस में एग्जॉट का यूज करते हैं हम लोग। तो आप यहां नोट करेंगे समझाना या रिक्वेस्ट करने के सेंस में, ठीक है, रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट के सेंस में यहां पर यूज होता है। क्लियर। ऑप्शन पढ़ते हैं, रिकमेंड, रिकमेंड नहीं होगा, ठीक है, रिकमेंड यहां पर गलत है। अगला वर्ड रिकमेंड का अर्थ पता है कोक्स। ऑप्शन नंबर बी देखिए क्या लिखा हुआ है, कोक्स। इसका मतलब होता है फुसलाना। ये इंपॉर्टेंट वर्ड, वर्ड है, इसको नोट करिए। कोक्स का मतलब क्या होता है? फुसलाना, ठीक है। या फिर एक और वर्ड, अ, आप नोट कर सकते हैं यहां पर, कैजोल, एक और वर्ड है यहां पर C A J O L E, ठीक है, कैजोल। इसका मतलब ये होता है, अ, क्या, अ, कैजोल का मतलब ये होता है साथियों किसी को, अ, फुसलाना, बहलाना, है ना, कोक्स इसका SYNONYMS है। अगला अर्घ करना। अगला वर्ड क्या है? अर्घ। अर्घ मतलब होता है विनती करना, ठीक है। अर्घ मतलब क्या होता है साथियों? विनती करना। तो अभी मैंने क्या बताया, हॉट मतलब रिक्वेस्ट के सेंस में, तो ये थोड़ा थोड़ा लग रहा है, ठीक है। अगला पुश मतलब धक्का देना, ये भी नहीं होगा। तो अगर तीन ऑप्शन आपके एलिमिनेट हो जाते हैं तो ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही होगा।
एक बात आपको ध्यान रखना है कि कभी भी synonyms एंटोनिम्स वाले सवाल में बहुत बार ऐसा होगा कि synonyms एग्जैक्ट synonyms नहीं होगा, ठीक है, आपको नियर अबाउट लेके चलना होगा। और बहुत बार ऐसा होगा कि सेम सेंस में दो ऑप्शन वहां पर अवेलेबल रहेंगे, ठीक है। पिछले पार्ट में मैंने, पहले सेशन में मैंने बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल आपको बताए थे जहां पर सेम जैसे, सेम जैसे सेम अर्थ वाले दो दो वर्ड ऑप्शन में अवेलेबल थे। तो वहां पर आपको अपने दिमाग, वहां पर आपको सोचना होगा कि किस तरीके से दो ऑप्शन को एलिमिनेट करके एक सही ऑप्शन तक पहुंचा जाए, ठीक है साथियों। चलिए आगे देखते हैं, अगला देखते हैं। अगला वर्ड है आपका क्वेश्चन नंबर 35, ल्यूरिड। बढ़िया वर्ड है ल्यूरिड। क्या वर्ड है आपका? ल्यूरिड। ल्यूरिड, ल्यूरिड का मतलब क्या होता है साथियों? क्वेश्चन नंबर 35, बढ़िया वर्ड है। ल्यूरिड का मतलब होता है भयंकर। ल्यूरिड का मतलब क्या होता है? भयंकर, है ना, विशालकाय, भयंकर। नोट करेंगे साइड में आप। इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है भयंकर, ठीक है। चलिए ऑप्शंस देखिए हम लोग। हैप्पी नहीं होगा यहां पर, हैप्पी मतलब खुश, अबंडेंट मतलब प्रचुर, ये भी नहीं होगा, ठीक है। ब्राइट चमकीला, ये भी नहीं होगा। शॉकिंग, है ना, शॉकिंग, शॉकिंग मतलब क्या? कोई एक ऐसा चीज जिस, शॉकिंग मतलब आ, कोई एक ऐसा चीज निगेटिव सेंस में जो आपको आश्चर्य में ला दे, ठीक है, शॉकिंग ये निगेटिव सेंस में यूज होता है। तो शॉकिंग यहां पर नियर अबाउट लग रहा है, तो ये आपका सही आंसर हो सकता है, ठीक है, यही आपका आंसर होगा। फिर से रिपीट करेंगे, ये जो वर्ड था ल्यूरिड, ये आपके स्टेनोग्राफर के एग्जाम में पूछा गया सवाल है ये ल्यूरिड वर्ड। इसका मतलब होता था भयंकर। तो देखिए एग्जैक्ट तो नहीं मिला शॉकिंग, लेकिन नियर अबाउट मिला, तो शॉकिंग यहां पर सही आंसर होगा। बाकी तीन ऑप्शन तो बिल्कुल भी नहीं है। क्लियर हो रहा होगा। चलिए आगे मूव करते हैं हम लोग, अगला वर्ड देखते हैं क्या है। अगला वर्ड है साथियों फैमिलियर। बढ़िया वर्ड है। अगला वर्ड क्या है? फैमिलियर। बात करते हैं कि फैमिलियर का मतलब क्या होता है साथियों। फैमिलियर मतलब परिचित कह सकते हैं ना। जैसे आप इस तरीके से समझे कि आपका एक ऐसा दोस्त जिसके घर आप लगातार जाते हो, ठीक है, तो उनके घर वालों से आप फैमिलियर हो गए होंगे, ठीक है, मतलब जब भी जाते होंगे तो सब लोग आपको पहचानते हैं, ठीक है, आप कभी भी चले जाते हैं कोई दिक्कत नहीं होती है, तो उसी को हम लोग बोलते हैं फैमिलियर, ठीक है, मतलब जाना पहचाना, ठीक है, फैमिलियर उसी को कहते हैं। ऑप्शंस देखते हैं साथियों कौन सा इसका synonyms में आएगा। पहला ऑप्शन है वेल नोन। पहला ऑप्शन क्या है? वेल नोन। वेल नोन मतलब क्या होता है? चिर परिचित, मतलब कोई भी व्यक्ति आपको अच्छे तरीके से जानता है। तो अभी मैंने फैमिलियर का अर्थ भी तो वही बताया था ना। फैमिलियर मतलब क्या कि आ, कहीं भी आप जाते हैं वहां फैमिलियर है, मतलब वहां के सारे लोग आपको बढ़िया से जानते हैं, ठीक है, तो वेल नोन यहां पर सही लग रहा है। चलिए और भी ऑप्शंस यहां पढ़ लेते हैं। फैमिलियल, फैमिलियल का मतलब होता है घरेलू, ध्यान दीजिएगा दोनों में अंतर है। वेल नोन, वेल नोन मतलब क्या था? फैमिलियर। फैमिलियर और फैमिलियल दोनों में अंतर है, आप इसको भी नोट करिए, ये वर्ड में आप फंस सकते हैं, फैमिलियल, इसको भी नोट करिएगा। फैमिलियल का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है घरेलू, डोमेस्टिक, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? घरेलू।
घरेलू, ठीक है, डोमेस्टिक कह सकते हैं आप इसको, फैमिलियल। रिलेटिव मतलब तो संबंधी, ठीक है, ये नहीं होगा आपका। कॉमन, कॉमन व्यक्ति, कॉमन मतलब नॉर्मल, ठीक है, ये नहीं होगा आपका, कॉमन भी नहीं होगा। वेल नोन यहां पर सही था, फैमिलियर का जो सबसे बेहतरीन जो ऑप्शन था वेल नोन, ठीक है। चलिए अगला वर्ड है साथियों, अ, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37, डेसर्ट। बहुत ही बढ़िया वर्ड है और इसमें अक्सर बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है साथियों। एक है डेज-, डेजर्ट है और एक डेसर्ट है, ठीक है। जब भी ये वर्ड आता है तो लोग सोच लेते हैं मरुस्थल वाला को। देखिए एक होता है डेसर्ट, डेसर्ट इसका मतलब होता है मरुस्थल, ठीक है। मैं इसका, अ, प्रोनाउंसिएशन के थ्रू इसको समझाता हूं आपको। देखिए जब डेसर्ट बोलते हैं ना तो इसमें इस तरीके से लिखते हैं इसको डेसर्ट, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, डेसर्ट बोलते हैं। लेकिन जब मरुस्थल को बोलना होता है तो हम लोग बोलते हैं उसको डेजर्ट, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जब मरुस्थल को बोलना होता है तो हम लोग उसको बोलते हैं डेजर्ट, ठीक है। तो देखिए यहां पर ज आता है और यहां पर आएगा स, डबल एस है, स आएगा यहां पर, ठीक है, डेसर्ट, क्लियर। अब देखिए दोनों में अंतर क्या है, इसका मतलब होता है मरुस्थल, जैसे आपका सहारा मरुस्थल, थार मरुस्थल, ठीक है, गोबी मरुस्थल, ठीक है। तो ये हो गया आपका desert, D S E R T desert. लेकिन यहां पर डेसर्ट है, डबल एस है बीच में, ठीक है, तो ये अलग होगा। इसमें बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है और ये बहुत बार एग्जाम में बहुत लोगों को फंसाया भी है, बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा भी गया डेसर्ट। तो बात करते हैं इसका मतलब क्या होता है साथियों। आपने कभी भी होटल में खाना खाया होगा और जब आप खाना खाते हैं, लंच डिनर जो भी आपने किया होगा, जब आप कंप्लीट करते हैं तो वहां पर कुछ आपको मीठा परोसा जाता है, कुछ मीठा दिया जाता है, मीठा कुछ भी हो सकता है, तो उसी को हम लोग कहते हैं डेसर्ट। यानी खाना खाने के बाद कुछ भी मीठा जो खाया जाता है, जो भी मीठा कुछ दिया जाता है, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, डेसर्ट बोलेंगे। ये क्लियर हो गया। चलिए अगला ऑप्शन पढ़ते हैं हम लोग, वेस्टलैंड, ये गलत है, वेस्टलैंड यहां पर नहीं होगा। अगला एबेंडन, एबेंडन मतलब क्या होता है, त्याग देना, ये भी गलत है, एबेंडन नहीं होगा। एबेंडन आपके एग्जाम में पूछा हुआ वर्ड है, इसलिए नोट करेंगे आप एबेंडन को, एबेंडन नोट करिएगा इसको। साथ ही साथ एक और वर्ड बहुतों बार पूछा जाता है, रिनाउंस, आप नोट करेंगे इसके साथ साथ रिनाउंस, ठीक है, रिनाउंस, ठीक है। रिनाउंस का मतलब भी क्या होता है, त्यागना। रिनाउंस मतलब क्या होता है, त्यागना। ये क्लियर। रिनाउंस मतलब क्या होता है साथियों, त्यागना, ठीक है। तो ये आपका गलत होगा। अगला स्वीट डिश, एग्जैक्ट आ गया ना, अभी मैंने क्या बताया था, मीठा, कोई भी मीठा चीज, मिठाई कह सकते हैं आप। स्वीट डिश जो खाने के अंत में खाया जाता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डेसर्ट बोलते हैं। ब्रॉथ आपका गलत होगा। तो तीन, यहां पर तीन गलत थे, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही था। स्वीट डिश इसका एग्जैक्ट synonyms था, ठीक है। चलिए ये क्लियर हो गया होगा। जो जो इंपॉर्टेंट वर्ड है जो आपको नहीं आते हैं नोट करते चलेंगे साथ साथ में, आप नोटबुक में नोट कर सकते हैं या फिर बुक में ही साइड में लिख सकते हैं, ठीक है। बुक में ये सारा तो लिखा हुआ है ही, आप इसी के साइड में आप हिंदी लिख सकते हैं या फिर जिस तरीके से आप समझे, इंग्लिश का, इंग्लिश को इंग्लिश के थ्रू ही याद कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं साथियों हम लोग। अगला वर्ड है आपका एफिलिएट।
अगला वर्ड क्या है? एफिलिएट। बात करते हैं कि एफिलिएट का मतलब क्या होता है। क्वेश्चन नंबर 38, एफिलिएट। साथियों एफिलिएट का मतलब क्या होता है? एफिलिएट का मतलब होता है एसोसिएट। डायरेक्ट आप याद रखिए, ठीक है, वर्ड से वर्ड को याद रखिए। एसोसिएट करना है ना, साथ में एसोसिएट। आपने बहुत बार यूज किया होगा एफिलिएट विथ, है ना, एसोसिएट विद, एफिलिएट एसोसिएट। ये आ, अच्छा वर्ड है ये एफिलिएट। इसको आप वर्ड के वर्ड, मैंने आपको बताया था ना, बहुत आ, पिछले क्लास में भी बताया था कि आप कोशिश करें कि वर्ड को वर्ड के थ्रू याद करें। कि जैसे कोई एक वर्ड आया, एक वर्ड जैसे मैंने आपको बताया कि बॉन्टीफुल, ठीक है, तो बॉन्टीफुल जैसे ही आया तो आपको वर्ड बॉन्टीफुल मतलब क्या होता है? प्रचुर। तो जैसे ही बॉन्टीफुल आया तो आपके माइंड में उसी का एक और वर्ड, उसी का एक और synonyms आना चाहिए। जैसे हो गया एम्पल हो गया, ठीक है, इस तरीके से एबंडेंट हो गया। तो इस तरीके से आपको वर्ड से वर्ड को याद रखना है। तो एफिलिएट का एसोसिएट हो जाएगा। कंट्रोल मतलब नियंत्रण करना, ये गलत होगा। कॉपी मतलब नकल करना, ये भी गलत। डिस्क्रिमिनेट, ये भी गलत, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही था। चलिए आगे बढ़े साथियों हम लोग। अगला वर्ड है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, एक्सप्लिसिट। इसका अर्थ क्या होता है? एक्सप्लिसिट का अर्थ क्या होता है? एक्सप्लिसिट बताइए इसका अर्थ क्या होता है साथियों। देखिए एक वर्ड ऊपर छूट गया डिस्क्रिमिनेट, इसका अर्थ मैंने नहीं बताया साथ। इसका मतलब होता है भेदभाव करना, ठीक है, आप नोट कर सकते हैं, मैं इसको स्किप कर दिया, भेदभाव करना, और ये मैक्सिमम को पता भी होगा, ठीक है, अगर चाहें तो लिख सकते हैं डिस्क्रिमिनेट। अगला एक्सप्लिसिट का बताइए आप, एक्सप्लिसिट का क्या होता है? एक्सप्लिसिट का अर्थ क्या होता है साथियों? एक्सप्लिसिट और इंप्लिसिट दो वर्ड को आप ध्यान रखें। एक आपके एग्जाम में पूछा जाता है इंप्लिसिट, इंप्लिसिट, ठीक है, तो दो वर्ड एक्सप्लिसिट अपोजिट हो गया इंप्लिसिट। साथियों इंप्लिसिट मतलब होता है नॉट क्लियर, इसका मतलब क्या होता है? नॉट क्लियर, ठीक है। यहां क्या लिखा हुआ एक्सप्लि, देखिए इंप्लिसिट मतलब नॉट क्लियर, तो एक्सप्लिसिट का अर्थ क्या हो जाएगा? क्लियर, ठीक है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही अवेलेबल था यहां पर 39 में, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट। चलिए और ऑप्शंस को भी देख लेते हैं हम लोग। ऑब्वियस, ऑब्वियस का मतलब भी होता है क्लियर, ठीक है, उसके सेंस में ऑब्वियस मतलब प्रत्यक्ष तौर पर आप कह सकते हैं, ठीक है। मैं लिख देता हूं ऑब्वियस का मतलब क्या? प्रत्यक्ष, मतलब जो जाहिर है, जो दिख रहा है, प्रत्यक्ष, ऑब्वियस। अगला सावधानी पूर्वक, कॉशन, सावधानी पूर्वक, ये तो नहीं होगा पक्का, है ना। एग्जॉर्बिटेंट, ये भी गलत है आपका। एग्जॉर्बिटेंट का मतलब होता है आवश्यकता से अधिक, अत्यधिक, ठीक है, ये भी गलत। अब देखिए दो चीजों में आप फंसेंगे, क्लियर और ऑब्वियस। साथियों एक्सप्लिसिट मतलब डायरेक्ट होता है क्लियर, और ऑब्वियस मतलब प्रत्यक्ष, मतलब क्लियर तो है लेकिन देखिए क्लियर क्लियर और ऑब्वियस में अगर आपको छांटना होगा तो क्लियर को यहां पर प्राथमिकता देना होगा, ठीक है। मैंने आपको बताया ना कि बहुत बार आपके एग्जाम में होगा कि दो सेम अर्थ वाले वर्ड आ जाएंगे और वहां पर आपको एक को चुनना होगा कि नहीं एक को चुनना होगा, ठीक है। तो वहां पर आपको थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करना होगा कि कौन ज्यादा उसके नजदीक है, ठीक है। तो देखिए ऑब्वियस तो नजदीक था जबकि क्लियर तो एग्जैक्ट वही था, तो ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर होगा, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है क्वेश्चन नंबर फोर्टी।
अगला वर्ड है साथियों क्वेश्चन नंबर 40, देखते हैं क्या वर्ड है, डिलीजेंट। बढ़िया वर्ड है डिलीजेंट। इसका मतलब क्या होता है? डिलीजेंट का मतलब होता है साथियों मेहनती, है ना। विद्यार्थियों को डिलीजेंट होना चाहिए, यानी मेहनत करना चाहिए, मेहनती होना चाहिए। डिलीजेंट का मतलब क्या होता है? मेहनती, मेहनती, ठीक है। इसका अर्थ क्या हो गया? मेहनती। चलिए ऑप्शन को देखें हम लोग। ऑप्शन है, सबसे पहला ऑप्शन है आपका इंटेलिजेंट, मतलब क्या? तेज, है ना, बहुत ज्यादा तेज, ये गलत है आपका। इनर्जेटिक, इनर्जेटिक का मतलब क्या हो गया? इनर्जेटिक मतलब एनर्जी से भरपूर, है ना, पूरा उत्साह से भरपूर, इज कॉल्ड इनर्जेटिक, ये भी आपका गलत होगा। अगला देखिए मॉडेस्ट, मॉडेस्ट मतलब नॉर्मल, कॉमन कह सकते हैं, ठीक है। मॉडेस्ट मतलब क्या कह सकते हैं आप? कॉमन, कॉमन, तो ये भी आपका गलत होगा। इंडस्ट्रियस का मतलब होता है मेहनती, ठीक है, तो इस वर्ड को आप ध्यान रखिएगा, इंडस्ट्रियस, ये बढ़िया वर्ड था। इंडस्ट्रियस का मतलब क्या होता है? मेहनती, ध्यान में रहेगा ये। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा आंसर। चलिए इसको इरेज करते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 41, इनफ्यूरिएट, इसका अर्थ बताइए आप। अगला वर्ड क्या है साथियों? इनफ्यूरिएट, बताइए इसका अर्थ क्या होगा? इनफ्यूरिएट का मतलब क्या होगा? इनफ्यूरिएट, इनफ्यूरिएट का मतलब होता है किसी को गुस्सा दिलाना, है ना। इनफ्यूरिएट का मतलब क्या होता है? नोट करेंगे आप। इनफ्यूरिएट का मतलब होता है किसी को गुस्सा दिलाना, किसी को गुस्सा दिलाना, ठीक है, किसी को गुस्सा दिलाना, इनफ्यूरिएट, ठीक है। ऑप्शन पढ़ते हैं हम लोग। बर्न मतलब होता है जलाना, ये नहीं होगा। डिस्ग्रेस, डिस्ग्रेस का मतलब क्या होता है? डिस्ग्रेस मतलब किसी का इंसल्ट करना, ये भी अच्छा वर्ड है। डिस्ग्रेस का मतलब क्या होता है? इंसल्ट करना किसी का, है ना, इंसल्ट करना, ये भी गलत है आपका। थ्रेटन मतलब होता है किसी को डराना, धमकाना। थ्रेटन मतलब क्या होता है? डराना या धमकाना, थ्रेटन। अगला इनरेज, साथियों रेज जो वर्ड है ना, कहीं भी रहे उसका मतलब क्या होता है? गुस्सा दिलाना, रेज, इनरेज, गुस्सा दिलाना, ठीक है। तो यही आपका यहां पर सही आंसर था, इनरेज, कोई दिक्कत नहीं यहां पर, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही है। फिर से वही बोलेंगे, बार बार रिपीट करेंगे कि जो भी वर्ड, चाहे वो क्वेश्चन हो चाहे वो ऑप्शन हो, जो भी वर्ड आपको नहीं आते, खासकर जो मैं एक्स्ट्रा वर्ड बताता हूं, जैसे ये देखिए रिनाउंस वाला, जो खासकर मैं जो एक्स्ट्रा वर्ड बताता हूं उसको तो जरूर आप नोट करिएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला साथियों word number, question number 42, prospective, बढ़िया वर्ड है प्रोस्पेक्टिव। देखते हैं प्रोस्पेक्टिव का मतलब क्या होता है। प्रोस्पेक्टिव का मतलब क्या होता है साथियों? क्वेश्चन नंबर 42, प्रोस्पेक्टिव का मतलब होता है कि, अ, अ, आपको, अ, आप इस तरीके से समझिए कि प्रोस्पेक्टिव मतलब कि आने वाले समय में भविष्य में होने वाला जो चीज होता है उसी को हम लोग कहते हैं प्रोस्पेक्टिव। जैसे कि कोई भी चीज भविष्य में होने वाला हो, ठीक है, उसी को हम लोग बोलेंगे प्रोस्पेक्टिव। चलिए ऑप्शंस पढ़े हम लोग। प्रीसीडेड, देखिए ये भविष्य के बारे में बता रहा था, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं कि मतलब जो भविष्य में होने वाला हो, है ना, आने वाले समय में जो होने वाला हो। आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं कि इन फ्यूचर, ठीक है, इन फ्यूचर कोई भी चीज होने वाला हो, इन फ्यूचर कोई भी चीज होने वाला हो, ठीक है, तो उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, प्रोस्पेक्टिव बोलेंगे, इन फ्यूचर। चलिए ऑप्शन पढ़े हम लोग। प्रीसीडेड का मतलब होता है पहले वाला, है ना, प्रीसीडेड पूर्ववर्ती, इसको शुद्ध हिंदी में बोलते हैं पहले, ठीक है। प्रीसीडेड मतलब क्या, पहले वाला, पूर्ववर्ती का मतलब अभी से पहले वाला, तो ये तो गलत है। यहाँ फ्यूचर के बारे में बात हो रही है, तो एंटोनिम में चला जाएगा फिर, ये तो पहले चला गया ना। अगला देखिए प्रॉस्पेरस, इंपॉर्टेंट वर्ड है, नोट करना है आपको। प्रॉस्पेरस का मतलब क्या होता है, प्रॉस्पेरस, प्रॉस्पेरस का मतलब क्या होता है साथियों, प्रॉस्पेरस का मतलब होता है खुशहाल, है ना, बढ़िया। आप नोट करेंगे प्रॉस्पेरस का मतलब क्या होता है, हैप्पी सिचुएशन कह सकते हैं, या फिर खुशहाल, हिंदी में अगर लिखना चाहें तो लिखिए खुशहाल, खुशहाल है ना, खुशहाला मैंने लिख दिया था, खुशहाल क्या होता है, प्रॉस्पेरस मतलब खुशहाल, happy situation, in happy situation कह सकते हैं आप। अगला देखिए परप्लेक्स्ड, अगला वर्ड क्या है, परप्लेक्स, ये भी इंपॉर्टेंट वर्ड है, नोट करिए आप इसको भी। परप्लेक्स का मतलब होता है हैरान, ठीक है, अचंभित के सेंस में, हैरान, हैरान हो जाना ना किसी चीज से, आप परप्लेक्स हो गए किसी चीज के बारे में, मतलब उसके आप हैरान हैं कि ये कैसे हो गया। बात समझ में आ रही है। चलिए अगला देखिए पॉसिबल। अब आप ध्यान में लाइए कि पॉसिबल वर्ड हम लोग आप, जैसे कि आप, जैसे कि आप भविष्य में कोई भी चीज करना चाह रहे हैं, जैसे कि आपने, मैं एज्यूम करता हूं कि आप, आपका सपना कि SSC सीजीएल क्रैक करें, तो आप सोचते हैं ना, पहले सोचते हैं कि नहीं क्रैक करना है, फिर पॉसिबिलिटी वहां पर आती है कि कितना कर सकते हैं, ठीक है, किस तरीके से क्रैक किया जा सकता है, तो वो फ्यूचर के बारे में आपने सोचा तो पॉसिबल यहां पर नियर अबाउट लग रहा है, ठीक है, तो ये यहां पर SYNONYMS में चला जाएगा, ठीक है, पॉसिबल यहां पर सही आंसर होगा। ये समझ में आ गया साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सब आपने लिख लिया होगा जितने भी वर्ड मैंने बताया। चलिए अगला वर्ड है साथियों क्वेश्चन नंबर 43, लूजी। लूजी आप, लूजी का मतलब क्या होता है, या लूजी या इसको लूज भी कहते हैं हम लोग, ठीक है, लूज। जैसे आप जाते होंगे कभी कोई दुकान पर, आप सभी ने कभी ना कभी खरीदारी जरूर की होगी, तो आप दुकान पर जाते हो तो आप क्या बोलते हैं कि हमें लूज माल नहीं चाहिए, ठीक है, लूज, लूज थिंग्स हमें नहीं चाहिए, ठीक है, यानी घटिया सामान हमें नहीं चाहिए। इसका मतलब क्या होता है, घटिया, बेकार, ठीक है। लूजी का मतलब क्या होता है, घटिया या बेकार। अब इसको लिख सकते हैं, लूजी का मतलब क्या होता है, बेकार या घटिया, घटिया, ठीक है। चलिए ऑप्शन देखते हैं। अनबियरेबल, साथियों अनबियरेबल, बियर मतलब क्या होता है, सहना, ठीक है, जिसको सह सकते हैं हम लोग, और अन लग गया यानी जिसको सहा नहीं जा सकता है, ठीक है, जो एक्सेप्टेबल नहीं हो, सहा नहीं जा सकता है, असहनीय, इसको शुद्ध हिंदी में क्या बोलेंगे, असहनीय। तो नोट कर सकते हैं आप, अनबियरेबल मतलब क्या हो गया, असहनीय। और ये वर्ड आता होगा आप सभी को, जिनको नहीं आता नोट कर लीजिए, असहनीय। अगला देखिए, ऑफुल बहुत ही बढ़िया वर्ड है, इसको आप नोट करिएगा जरूर। ऑफुल का मतलब होता है भद्दा या फिर आ, मतलब बेकार के सेंस में ऑफुल का यूज होता है, ठीक है, भद्दा, डरावना, भद्दा, है ना, ऑफुल। तो देखिए घटिया, ऑफुल, तो ये एकदम नियर अबाउट लग रहा है, ठीक है। ऑफुल जो है वो लूजी के एकदम नियर अबाउट लग रहा है, तो इसका चांस है सही आंसर होने के। चलिए और भी देख लेते हैं ऑप्शन, लूज। अब देखिए ये जो लूज है साथियों, ये लूज कौन सा है? जैसे आप बहुत सारी चीजें पहनते होंगे, जैसे कोई भी चीज, जैसे कि जो कोई भी पहनने वाली चीज, ठीक है, मानिए कोई भी आपका पैंट है या कुछ भी है जो वो ढीला हो जाता है ना, आप समझिएगा, रिलेट कर पा रहे होंगे, जो ढीला हो जाता है ना उसी को हम लोग बोलते हैं लूज हो गया है। लूज मतलब क्या होता है? थोड़ा सा मतलब ढीला हो जाना, लूज हो जाना, अपना पकड़ खो देना, लूज, ठीक है। तो ये तो गलत होगा, लूज का मतलब आप सभी को पता है। स्टिंकिंग, स्टिंकिंग भी यहां पर नहीं होगा, क्लियर। ये जो स्टिंकिंग लिखा हुआ है ये भी यहां पर गलत, क्योंकि स्टिंकिंग का मतलब होता है बेकार चीजें, स्टिंकिंग नोट करिएगा, इसका मतलब क्या होता है? बेकार। तो यहां पर जो ऑफुल ऑप्शन था साथियों वही यहां पर correct answer, option number B यहां पर सही है। चलिए आगे बढ़े हम लोग, और देखिए एकदम आराम आराम से पढ़ना है और बिल्कुल भी आपको बोर नहीं होना है सेशन में। आ, हम लोग आराम आराम से करेंगे और कंटिन्यूअस, ठीक है, चलते रहेगा ये सेशन। कम कम वर्ड उठाएंगे लेकिन उस वर्ड को याद कर लेंगे, ठीक है, वर्ड का मतलब समझते जाएंगे, कंटिन्यू रिवीजन। देखिए याद कैसे होगा वर्ड? कंटिन्यू रिवीजन से। अगर रिवीजन नहीं करेंगे तो वर्ड को भूलते जाएंगे आप, रिवीजन करना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलिए अगला वर्ड देखते हैं। अगला वर्ड है एसेंचुएटेड। अगला वर्ड क्या है साथियों? एसेंचुएटेड। एसेंचुएटेड का मतलब क्या होता है? Word number 44, question number 44, accentuated का मतलब क्या होता है साथियों? एसेंचुएटेड का मतलब होता है किसी खास चीज पर जोर देना। जोर मतलब किसी खास चीज पर, किसी किसी खास चीज पर ज्यादा फोकस करना ना, जोर देना, उसी को हम लोग कहते हैं एसेंचुएटेड। आप लिख सकते हैं यहां पर जोर देना है ना। ऑप्शन पढ़ते हैं। एसेंट का मतलब क्या होता है? एसेंट मतलब सहमत होना है ना, किसी से हम सहमत हैं तो उसकी बातों पर हम जोर दे रहे हैं, ठीक है, उसको हम समर्थन कर रहे हैं, एसेंट। तो ये हमें लग रहा है सही। और भी ऑप्शन पढ़ते हैं, डिवैल्यूड, डिवैल्यूएशन, ठीक है, कम होना वैल्यू, ये गलत होगा, वैल्यू कम होना डिवैल्यू गलत है। मिटिगेटेड, मिटिगेटेड मतलब क्या होता है साथियों? कम होना, इसका मतलब क्या होता है? डिक्रीज, कम होना, मिटिगेटेड। शार्पेंड, तेज होना, शार्प से बना शार्पेंड, ये भी गलत है आपका। तो एसेंचुएटेड मतलब जोर देना, तो सही ऑप्शन क्या लग रहा था आपका? ऑप्शन नंबर ए, एसेंट यहां पर सही था, ठीक है साथियों, कोई दिक्कत नहीं। तो नोट करिएगा ऐसे, आप देखिए सबसे बढ़िया तरीका यह है कि आप साइड में ही लिख लीजिए, ठीक है। अगर नहीं लिख सकते हैं तो आप तब आप नोटबुक बनाएगा, क्योंकि आप रिवीजन करेंगे तो नोटबुक में आपको वर्ड भी लिखना पड़ेगा और हिंदी भी लिखना पड़ेगा, लेकिन बुक आपके पास अवेलेबल है और उसमें वर्ड लिखा हुआ है, बस वर्ड के बगल में आप हिंदी अर्थ लिखिए। अगर आप इंग्लिश मीडियम से तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो इंग्लिश में इंग्लिश लिखिए, मैंने बताया ना, वर्ड से वर्ड याद करिए डायरेक्ट, ठीक है।
चलिए अगला वर्ड है साथियों क्वेश्चन नंबर 45 प्रीडोमिनेंटली। देखते हैं प्रीडोमिनेंटली का मतलब क्या होता है। प्रीडोमिनेंटली का मतलब होता है साथियों की मुख्यता, ठीक है, मोस्टली, इसको क्या कह सकते हैं हम लोग, मोस्टली, मुख्यता। तो आप साइड में लिख लीजिए, इसको हम लोग क्या कहते हैं, या तो मोस्टली लिख लीजिए, ठीक है, मोस्टली, या फिर हिंदी में अगर लिखना चाहते तो मुख्यता, मुख्यता, ठीक है। चलिए ऑप्शंस पढ़ते हैं हम लोग। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है इंफैटिकली। इंफैटिक सेंटेंस आपने पढ़ा होगा, यानी जब किसी बात पर ज्यादा जोर दिया जाए उसी को हम लोग इंफैटिक कहते हैं, ठीक है। इंफैटिक, इंफैटिक सेंटेंस है ना, तो जोरदार, इंफैटिकली, इंफैटिकली का मतलब होता है कि किसी चीज पर ज्यादा जोर देकर कहा जाना, ठीक है, इंफैटिकली, ये गलत है आपका। अगला फोर्सफुली मतलब बलपूर्वक होता है, ये भी गलत है। ऑप्शन नंबर डी है प्रोफाउंडली। प्रोफाउंडली का मतलब क्या होता है? प्रोफाउंडली का मतलब होता है साथियों कंप्लीटली। इसका मतलब क्या होता है? कंप्लीटली, नोट करेंगे आप, कंप्लीटली, ठीक है। तो देखिए ए नहीं है, बी नहीं है और डी नहीं है, तो बचा कौन? ऑप्शन नंबर सी। और ध्यान से देखिए ऑप्शन नंबर सी में अवेलेबल एकदम सेम अर्थ, मैंने अभी क्या बताया, प्रीडोमिनेंटली मतलब मोस्टली, और यहां पर मोस्टली ही लिख दिया है, तो यही होगा, है ना, क्वेश्चन नंबर 45 का ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों, ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 46 की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 में क्या है? क्वेश्चन नंबर 46 में लिखा हुआ है पॉजिटिव। बहुत ही बढ़िया वर्ड है, पूछा हुआ आपके सवाल, आपके एग्जाम में, सीपीओ के एग्जाम में पूछा गया है ये वर्ड, पॉजिटिव वर्ड, ठीक है। देखते हैं इसका अर्थ क्या होता है। पॉजिटिव जो है साथियों, इसका अर्थ क्या होता है? क्वेश्चन नंबर 46, इसका मतलब होता है डिफिशियंसी। पॉजिटिव का मतलब क्या होता है? कमी। इसका मतलब क्या होता है? मतलब किसी भी चीज की कमी, ठीक है, डिफिशियंसी आप कह सकते हैं कमी। आप लिखेंगे यहां पर, नोट करेंगे साइड में, पॉजिटिव मतलब क्या हो जाएगा? कमी। ऑप्शन पढ़ते हैं, सिंसियरिटी मतलब ज्यादा सिंसियर होना ना, सिंसियरिटी आप यूज करते होंगे, जैसे कि विद्यार्थियों को सिंसियर होना चाहिए, अपने लक्ष्य के प्रति फोकस करना चाहिए, सिंसियर होना चाहिए, ठीक है। शॉर्टफॉल, शॉर्टफॉल मतलब होता है साथियों कमी, ठीक है, अचानक जो कमी होता है ना उसी को हम लोग बोलते हैं शॉर्टफॉल, क्लियर। अगला पब्लिसिटी मतलब पब्लिसिटी मतलब ज्यादा फेमस हो गया ना, पब्लिसिटी आपको ज्यादा मिल रहा है, इस सेंस में यूज करते हैं पब्लिसिटी का, ये भी गलत है। और डाउनफॉल, डाउनफॉल मतलब यहाँ नहीं हुआ डाउनफॉल पतन, किसी व्यक्ति का जब आ, कोई व्यक्ति का मतलब आ, ऐसे कहिए कि डिफेम हो गया या फिर वो आ, उसका कोई भी चीज कारोबार एकदम पूरा तरीके से बैठ गया, डाउनफॉल वहां पर यूज करते हैं, ठीक है। अगर इसको शुद्ध हिंदी में बोलेगा तो इसको कह सकते हैं आप पतन, मतलब एकदम नीचे हो जाना ना, एकदम नीचे गिर जाना। तो देखिए वर्ड क्या था आपका पॉजिटिव, इसका अर्थ क्या था? कमी, कमी यानी शॉर्टफॉल। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा साथियों? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, शॉर्टफॉल। कोई दिक्कत नहीं इसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्या है? Question number 47। Question number 47 है एवर्ट। एवर्ट का मतलब क्या होता है? एवर्ट का मतलब होता है साथियों, क्वेश्चन नंबर 47, एवर्ट का मतलब होता है किसी चीज को टाल देना, है ना, अभी नहीं करना उसको, बाद के लिए टाल देना, या फिर उसको इग्नोर भी कर सकते हैं आप। एवर्ट आप लिखेंगे यहां पर, एवर्ट का मतलब क्या होता है?
टाल देना, इग्नोर कर देना ना, अभी के लिए इग्नोर कर देना। अगला ऑप्शन पढ़े हम लोग, हाइड मतलब छिपाना, ये नहीं होगा। ओबे मतलब आज्ञा मानना, ये नहीं होगा, आज्ञा पूरा करना, ये नहीं होगा। एक्सक्यूज, एक्सक्यूज का मतलब क्या होता है बताइए? एक्सक्यूज हम लोग है ना बहाना बनाते हैं, एक्सक्यूज, ये भी नहीं होगा आपका। अवॉइड करना, अवॉइड मतलब क्या होता है, किसी को अवॉइड कर रहे हैं, बहाना बना रहे हैं ना, उसको टाल रहे हैं कि चलो तुम्हारा कोई भी आप, कोई भी आप अपनी समस्या लेकर किसी के पास गए, वो आपको अवॉइड कर दिया, इसका मतलब क्या किया वो आपने, आप उसने आपके साथ क्या किया, आपको टाल दिया ना, आपकी बातों को टाल दिया, ठीक है, अवॉइड कर दिया, तो वहीं पर हम लोग अवॉइड यूज करते हैं, ये आपका सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं यहां पर, ये आसान वर्ड था ये। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला वर्ड है पेंसिव। पेंसिव का मतलब क्या होता है बताइए? पेंसिव का मतलब क्या होता है? पेंसिव मतलब होता है जो अपने में विचार मग्न हो, है ना, किसी चीज पर गह, गहन चिंतन मनन कर रहा हो, ठीक है, पेंसिव विचार मग्न, नोट करेंगे आप, इसका मतलब क्या होता है, विचार मग्न। पेंसिव मतलब विचार मग्न। ऑप्शन देखिए हम लोग, केयरलेस जो लापरवाह हो, ये एंटोनिम्स में चला जा, जाएगा ना, ये गलत है। थॉटफुल विचार मग्न, ये तो एग्जैक्ट मैच कर गया ना, ये सही लग रहा है। अगला पेनिटेंट, पेनिटेंट देखते हैं। पेनिटेंट मतलब होता है कि कोई एक ऐसा व्यक्ति जो अपने आप को रिग्रेटफुल महसूस कर रहा हो, यानी कुछ ऐसा व्यक्ति जिसने कोई गलत काम किया हो और बाद में वो उस पर पछतावा कर रहा हो, ठीक है, उसी को हम लोग बोलते हैं पेनिटेंट। अगर इसका आप लिखना चाहें हिंदी तो इसका शुद्ध हिंदी होता है जैसे कि पश्चाताप होता है ना, तो अगर ये नाउन है तो पश्चातापी कर लीजिएगा, यानी कोई एक ऐसा व्यक्ति जो अफसोस कर रहा है, रिग्रेट महसूस कर रहा है, ठीक है, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, पेनिटेंट बोलेंगे, ठीक है। रिग्रेटफुल भी आप लिख सकते थे यहां पर, रिग्रेटफुल, क्लियर। चलिए अगला है अनअटैच्ड, अटैच नहीं होना, ठीक है, जुड़ा नहीं होना, ये भी गलत है। ऑप्शन नंबर बी ही यहां पर सही होगा, ठीक है। Option number, option number B यहां क्या था, थॉटफुल, यही यहां पर सही होगा साथियों, thoughtful. Clear, question number 48 clear हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, चलिए अगला वर्ड क्या है साथियों, क्वेश्चन नंबर 49 कॉर्डियल। क्वेश्चन नंबर 49 है कॉर्डियल। कॉर्डियल का मतलब क्या होता है? कॉर्डियल का मतलब होता है फ्रेंडली, मैत्रीपूर्ण, ठीक है, दोस्ताना आप कह सकते हैं इसको। कॉर्डियल का मतलब क्या होता है? दोस्ताना, है ना। आप इसी को लिख सकते हैं फ्रेंडली, फ्रेंडली लिख सकते हैं, ठीक है। ऑप्शन पढ़ते हैं हम लोग, स्मूथ मतलब चिकना, ये नहीं होगा, ठीक है। फ्रेंडली देखिए एकदम एग्जैक्ट मैच कर गया, है ना, एग्जैक्ट मैच कर गया। अगला सोफिस्टिकेटेड मतलब एकदम दम घुटने जैसा ना, सोफिस्टिकेटेड मतलब होता है एक ऐसा जगह जहां पर आपका दम घुट रहा है ना, सोफिस्टिकेशन हो रहा है, सोफिस्टिकेटेड महसूस हो रहा है, या हम लोग आम मतलब हम लोग बोलचाल की भाषा में यूज करते हैं, ठीक है। सोफिस्टिकेटेड मतलब क्या होता है, दम घुटना, कहीं पर जो आपको बेचैनी ज्यादा महसूस हो रहा है ना, वहां पर यूज हम लोग करेंगे सोफिस्टिकेटेड का। ये क्लियर।
अगला रिजर्व्ड, रिजर्व मतलब आरक्षित, ये सभी को पता है, रिजर्वेशन रिजर्व से बना है, ठीक है। अगला ये, अ, क्वेश्चन नंबर 49 क्लियर हो गया होगा, इसमें किन्हीं को कोई डाउट नहीं होगा, कॉर्डियल फ्रेंडली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला वर्ड है आपका क्वेश्चन नंबर, अ, 50, क्या है वर्ड आपका? प्रोविजनल। अगला वर्ड क्या है? प्रोविजनल। देखिए स्कूल से आपको मिलता है प्रोविजनल सर्टिफिकेट, मिलता है कि नहीं मिलता है? प्रोविजनल सर्टिफिकेट, प्रोविजनल लेटर मिलता है ना। प्रोविजनल लेटर आपने, अ, बहुत बार यूज भी किया होगा प्रोविजनल लेटर। तो देखिए किसी भी वर्ड को आप एग्जाम्पल के थ्रू अगर आप याद करते हो ना, बहुत जल्दी याद होगा। प्रोविजनल लेटर, प्रोविजनल लेटर आपको स्कूल से मिला था ना, आपने उसे जमा किया। अब बात करते हैं प्रोविजनल का अर्थ क्या होता है, वहां पर प्रोविजनल जो था उसका मतलब क्या हो गया। तो प्रोविजनल का मतलब होता है साथियों जो, अ, हमेशा के लिए ना हो, अस्थाई, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया? अस्थाई, अस्थाई, या फिर इसी को आप कह, कह सकते हैं टेम्पोरेरी, है ना। टेम्पोररी मतलब कुछ समय के लिए। देखिए प्रोविजनल लेटर दिया जाता है, वो नहीं है कि वो हमेशा के लिए काम करेगा, ठीक है। टेम्पर जो प्रोविजनल लेटर होता है वो कुछ ही समय के लिए काम करता है, क्लियर। तो अस्थाई इसको बोलते हैं, या फिर टेम्पररी भी बोल सकते हैं। अ, ऑप्शन देखते हैं हम लोग, कैजुअल। ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या है साथियों? कैजुअल। कैजुअल मतलब लापरवाही होता है, नोट कर लीजिएगा इसको। कैजुअल मतलब क्या होता है? कैजुअल मतलब होता है लापरवाही, ठीक है। अगला है लकी मतलब भाग्यशाली, ये भी नहीं होगा आपका, ये नहीं है, ये भी लकी मतलब भाग्यशाली, ये भी नहीं होगा। विजिबल मतलब जो दिख रहा हो, ये भी नहीं। टेम्पररी, देखिए एग्जैक्ट वर्ड आ गया ना, टेम्पररी, अस्थाई, जो हमेशा ना हो, ठीक है, टेम्पररी उसी को हम लोग कहते हैं। क्लियर साथियों? आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला जो क्वेश्चन है साथियों, क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 क्या है? हॉरेंडस। क्वेश्चन नंबर 51 है साथियों हॉरेंडस, बढ़िया वर्ड है। हॉरेंडस का मतलब क्या होता है? हॉरेंडस, क्वेश्चन नंबर 51, हॉरेंडस मतलब होता है भयावह, भयानक कह सकते हैं, डराने वाला। हॉरेंडस का मतलब क्या होता है? डराने वाला, भयावह। आप नोट करिएगा, भयावह, ठीक है। ऑप्शन पढ़ते हैं हम लोग, वेरी ह्यूज। वेरी ह्यूज मतलब क्या? बहुत बड़ा, ये नहीं होगा, ठीक है। ह्यूज मतलब बड़ा होना, बड़ा होता है ना, तो वेरी लग गया तो बहुत ज्यादा बड़ा, ये भी गलत है। ह्यूज मतलब ऐसा तो ये सुपरफ्लस हो जाएगा, वेरी ह्यूज। अगला देखिए ग्रेटली अनप्लीजेंट। देखिए सबसे पहले आप बताएं कि प्लीजेंट का मतलब क्या होता है। आप बताइए कि प्लीजेंट का मतलब क्या होता है। ये जो वर्ड है प्लीजेंट, इसका अर्थ क्या होता है साथियों? प्लीजेंट का मतलब होता है अच्छा, है ना, सुखद, जो हमें अच्छा लगे, कोई भी एक ऐसा चीज जो हमें अच्छा लगे उसको हम लोग कहते हैं प्लीजेंट, ठीक है। हिंदी में क्या कह सकते हैं? सुखद। प्लीजेंट मतलब सुखद, अच्छा, पॉजिटिव सेंस में। अब देखिए यहां पर ये क्या था? भयावह, निगेटिव वाला था ना, भयावह क्या था? निगेटिव। तो अगर निगेटिव है तो उसका जो synonyms होगा वो भी निगेटिव हो जाएगा ना। अब देखिए वेरी ह्यूज ये क्या था? पॉजिटिव में था। अगला ग्रेटली अनप्लीजेंट, अनप्लीजेंट का मतलब क्या हो गया? देखिए प्लीजेंट मतलब सुखद, अनप्लीजेंट, अन लग गया मतलब वो निगेटिव में चला गया, तो ये क्या होगा? निगेटिव। माइल्डली सिंसियर ये नहीं होगा, ठीक है, बहुत ज्यादा सिंसियर।
और सॉरी माइल्डली मतलब नॉर्मल सिंसियर है ना। अगला मोस्ट प्लीजेंट मतलब बहुत ज्यादा सुखी, तो ये पॉजिटिव में चला गया। तो साथियों इसी तरीके के बारे में मैं पहले आप, आपसे बात कर रहा था कि किसी आ, कि किस तरीके से आप बहुत सारे क्वेश्चन में आप ये तरीका माइनस और प्लस वाला तरीका यानी पॉजिटिव निगेटिव तरीका का इस्तेमाल करके, इसको मैं कहता हूं पॉजिटिव निगेटिव मेथड। एक बार फिर से मैं समझाता हूं, देखिए कितना मजेदार मेथड है ये। ये क्वेश्चन नंबर 51 में मैं फिर से आपको बताता हूं इस मेथड का यूज करके। देखिए हॉरेंडस कैसा वर्ड है साथियों, निगेटिव वर्ड है ना, ठीक है। अगर आपको हॉरेंडस का मतलब नहीं भी पता था, माना कि आपको हॉरेंडस का मतलब नहीं पता, ठीक है, हमने माना कि हॉरेंडस का मतलब आपको नहीं पता, ठीक है, लेकिन आंसर क्वेश्चन तो आपको बनाना है, नहीं बन, नहीं आप बनाओगे तो छूट जाएगा, ठीक है, पीछे हो जाओगे, तब कैसे बनाएंगे? तो देखिए यहीं पर आपका काम करेगा पॉजिटिव निगेटिव मेथड, ठीक है, पॉजिटिव निगेटिव मेथड कैसे करेंगे? देखिए वेरी ह्यूज, वेरी ह्यूज क्या है, पॉजिटिव वर्ड है या निगेटिव वर्ड है? बहुत बड़ा, ये है आपका पॉजिटिव वर्ड, ठीक है। ये ये कैसा वर्ड है साथियों, पॉजिटिव वर्ड है ना, ये आपका पॉजिटिव वर्ड। अगला ग्रेटली, <coughs> अगला वर्ड क्या है, ग्रेटली अनप्लीजेंट। अब देखिए प्लीजेंट मतलब, मतलब मैंने आपको क्या बताया था, सुखद, सुखद में लग गया अन, मतलब ये निगेटिव वर्ड हो गया ना। ये समझ में आया कि नहीं आया? अगला देखिए माइल्डली सिंसियर, सिंसियर, सिंसियर मतलब क्या, सिंसियर ये पॉजिटिव सेंस में यूज होता है ना, माइल्डली मतलब कॉमन नॉर्मल, ज्यादा नहीं है ना, तो ये भी पॉजिटिव सेंस में है, ये भी पॉजिटिव वर्ड है आपका। अगला देखिए मोस्ट प्लीजेंट, सुखद था उसमें लग गया मोस्ट, मतलब बहुत ज्यादा, ये भी पॉजिटिव। तो यहां से आपने क्या सीखा, देखिए तीन पॉजिटिव एक निगेटिव, तो ऑड वन यहां पर करना है, ऑड वन आउट करना है यहां पर। जैसा रीजनिंग में कैसे ऑप्शन छांटते हो, रीजनिंग वाला सवाल आपने बनाया होगा तो वहां पर क्या करते हो आप कि चार में से कौन तीन अलग हैं, ऐसे ही करते हो ना, तो तीन जो अलग है उसको छांट लेना और जो चौथा अकेला बचता है वही आंसर होगा। तो यहां पर देखिए किस तरीके से आप इसको कर सकते थे कि हॉरेंडस का मतलब अगर माना कि किसी व्यक्ति को पता नहीं था, फिर भी आप सही आंसर तक यहां पर पहुंच सकते थे, ऑप्शन नंबर बी क्लियर। अब देखिए जब आप बात करते हैं टॉपर्स की, ठीक है, जब आप टॉपर्स की बात करते हैं साथियों, तो, तो जो टॉपर्स होते हैं, तो आप खुद सोचकर देखें साथियों कि इतना वोकैब है, ठीक है, दुनिया में इतना वोकैब, वोकैबुलरी है, SSC कहीं से भी उठा के डाल सकता है। तो क्या जो टॉपर होते हैं, जो भी मतलब टॉप करते हैं एग्जाम या फिर जो भी क्वालिफाई करते हैं, सारा वोकैब उनसे याद हो सकता है क्या? सोचने वाली बात है। जितने भी वोकैब है सब याद कर सकते हैं? वो नहीं कर सकते हैं ना। तो वो कुछ तरीका होता है जिसका वो यूज करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। तो बस ये सब तरीका है, छोटा छोटा तरीका है, लेकिन ये आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। कि माना कि आपके पास टाइम बचा हुआ है, कोई चीज काम नहीं कर रहा है, तब ये पॉजिटिव नेगेटिव मेथड लगा कर देखिएगा एक बार, जरूर ये वर्क करेगा, ठीक है।
तो साथियों आज का जो ये जो सेशन है हम लोग यहीं समाप्त करते हैं और फिर अगले पार्ट में हम लोग मिलेंगे। आज हम लोग लगभग 25 सवाल हमने किया है और बहुत ही बेहतरीन तरीके से किया है, ठीक है। टाइम लगा लेकिन आज हमने क्वेश्चन 25 लगभग सवाल किया, लेकिन इससे 25 इंटू फाइव आप कर सकते हैं या लगभग 400 वर्ड आज हमने सीखा, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखें तो लगभग 30 से 40 मिनट के सेशन में आप 100 वर्ड सीख जा रहे हो, क्लियर। तो आज का ये जो सेशन है हम, हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं और अगले पार्ट में जब हम लोग मिलेंगे तब क्वेश्चन नंबर 52 से हम लोग शुरुआत करेंगे, ठीक है साथियों। और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के बीच में शेयर करिएगा और नोट करिएगा जितना भी चीजें मैंने बताई है वो उसको सिंसियरली लीजिएगा, ठीक है। मेहनत करिए, अपने लक्ष्य और कामयाब होइए, हमारी बस यही इच्छा है। बाकी अपना ख्याल रखिए। Thank you साथियों, जय हिंद। अगले पार्ट में मिलेंगे।